नमस्कार YouTube channel ANUNIVERSE 22 में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे drilling operation on lathe machine. तो सबसे पहले यह जान लेते हैं what is the meaning of drilling. Drilling का मतलब है ड्रिल के कटिंग एज को रोटेट करके वर्क पीस से मटेरियल को रिमूव करके वर्क पीस में सिलेंड्रिकल होल बनाना DRILLING कहलाता है। अब बात करते हैं कैसे LATHE MACHINE पर DRILLING OPERATION करते हैं। तो सबसे पहले जिस वर्क पीस में सिलेंड्रिकल होल बनाना है उसे चक में हेल्ड करते हैं और चक की मदद से वर्क पीस को घुमाते हैं, रोटेट करते हैं और वर्क पीस को चक के अलावा फेस प्लेट में भी हेल्ड कर सकते हैं। उसके बाद टेल स्टॉक में यहाँ बैरल है, उसके बाद स्लीव है। तो टेल स्टॉक के ड्रिल होल्डर या स्लीव में ड्रिल बिट को हेल्ड करते हैं और टेल स्टॉक की स्पिंडल की मूवमेंट का प्रभाव फीड पर पड़ता है। और इस मेथड का प्रयोग सिर्फ रेगुलर शेप के वर्क पीस की DRILLING के लिए किया जाता है। इसके अलावा जो दूसरा मेथड है कि अगर हमारे पास जो वर्क पीस की जो शेप है वह इर्रेगुलर है तो इर्रेगुलर शेप के वर्क पीस के लिए ये प्रोसेस रिवर्स हो जाएगा। तो इर्रेगुलर शेप का अगर वर्क पीस है तो उस केस में ड्रिल बिट को चक या फेस प्लेट में हेल्ड करते हैं और वर्क पीस को टेल स्टॉक के स्लीव के आगे पैड को लगाकर वहां पर वर्क पीस को हेल्ड किया जाता है। और इसमें भी जो फीड है उस पर जो टेल स्टॉक की स्पिंडल की मूवमेंट है उसका अफेक्ट पड़ता है। और जिस समय LATHE MACHINE पर DRILL OPERATION परफॉर्म करते हैं उस दौरान काफ़ी सावधानी बरतने की ज़रूरत होती है, क्योंकि जब होल की डेप्थ ड्रिल बिट के डायामीटर के ट्वाइस से ज़्यादा होती है, उसके दोगुने से ज़्यादा होती है, तो उस कंडीशन में करेक्ट साइज़ की ड्रिल को डायरेक्टली अप्लाई नहीं करते। तो सबसे पहले स्मॉल लेंथ के ड्रिल का प्रयोग किया जाता है और एक छोटी और स्मॉल ड्रिल का प्रयोग करके उसके बाद स्मॉल ड्रिल से बनाए गए स्मॉल लेंथ के होल में करेक्ट साइज की ड्रिल से रिक्वायर्ड डायमीटर का होल बनाया जाता है। तो कह सकते हैं शुरुआत में बनाया गया स्मॉल लेंथ का होल बाद में बनाए गए होल के लिए एक गाइड की तरह काम करता है। अगर बहुत ही डीप होल बनाना हो तो उस कंडीशन में ड्रिल बिट को जल्दी जल्दी बाहर निकाला जाता है और जल्दी जल्दी होल में इंसर्ट किया जाता है, और ऐसा करने से जो चिप्स हैं वो होल से बाहर निकलती रहती हैं और जो ड्रिल बिट है वो काफ़ी लंबे समय तक प्रयोग किया जा सकता है। कह सकते हैं कि उसका जो वियर आउट है या वियर एंड टीयर है वह कम होता है। तो दोस्तों, आज हमने जाना कि LATHE MACHINE पर DRILLING OPERATION कैसे करते हैं और उसको करते समय क्या-क्या सावधानियां बरतनी चाहिए। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा, आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ, और ANUNIVERSE22 को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्दी हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।